देश में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर बार बार आशंका जताई जा रही थी कि सितंबर अक्टूबर में कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है, लेकिन मामलों में गिरावट जरूर देखी जा रही है, लेकिन मौत का आंकड़ा दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। भारत में काफी हद तक मामलों पर काबू तो पा लिया गया, लेकिन दुनिया के कई ऐसे हिस्से हैं जहां आज भी बेहद खतरनाक गंभीर स्थिति बनी हुई है। वहीं ये कहना गलत नहीं होगा, जब भारत में केस बढ़ेंगे तो वो भी काफी तेजी से संक्रमण फैलाएंगे। ये पहली और दूसरी लहर के दौरान देखा भी गया था। इस बीच देश में जो कोरोना के नए मामले आए हैं उनमें एक हजार के लगभग मामले बढ़े हैं और मौतों में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार भारत में बारह हजार से ज्यादा नए कोविड मामले हर दिन सामने आते हैं। इसी के साथ देश में संक्रमण के अब तक तीन करोड़ से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। सक्रिय मामलों की संख्या घटकर एक लाख अड़तालीस हजार के करीब पहुंच चुकी है, जो काफी राहत की बात तो जरूर है, लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि तीसरी लहर का खतरा अभी भी बना हुआ है। कोरोना की तीसरी लहर से कैसे बचना है, डॉ.बृजपाल त्यागी से जानिए।
हमें सबसे पहले ये जानना है जो थर्ड वेव है उसका वायरस क्या है। आ, इसका जो वायरस है, जो इसकी स्पाइक प्रोटीन है, उसमें म्यूटेशन के कारण ये थर्ड वेव आ रही है। और स्पाइक प्रोटीन में जो म्यूटेशन हुआ है उसकी वजह से वो जो हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ हैं उनको नहीं पहचान पाती हैं स्पाइक प्रोटीन, और वो शरीर में एंटर कर जाती हैं। तो हमें जो वैक्सीनेशन हुआ है उसका भी बहुत कम इफ़ेक्ट होता है। उससे ऊपर जो हमारे आठ साल से और सत्रह साल तक के बच्चे हैं उनमें ज़्यादा दिक्कत होने का डर है। आठ साल तक हमारी थाइमस ग्लैंड पूरे इन्फेक्शन को कंट्रोल करती है, वो एंटीबॉडीज़ बनाती रहती है, लेकिन आठ से सत्रह साल तक ना तो हमें कोई वैक्सीनेशन हो रहा है हमारे बच्चों को और ना हमारी थाइमस ग्लैंड वर्क कर रही है। जो तीसरा कारण है वो ये है कि जो ये एनसीआर में पॉल्यूशन बढ़ा है उसकी वजह से अगर ये वायरस का इन्फेक्शन आएगा, फैलेगा, तो उसको ख़त्म होने में भी उतना ही टाइम लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी अस्थमा जैसी हमारी पोजीशन हो रही है, इतना हमारा पॉल्यूशन लंग्स में जा रहा है। जब कोरोना होगा तो उसमें भी ऑक्सीजन की कमी रहेगी, इसमें भी ऑक्सीजन की कमी है, और ये अच्छे से एयर भी चले तो डिस्पर्स नहीं हो पाएगा। तो और जितने फेस्टिवल हुए हैं उनकी वजह से मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखी गई है, आ, बहुत सारी गैदरिंग हुई है, तो उम्मीद है कि थर्ड वेव आएगी और वो हल्की नहीं रहेगी, हो सकता है कि सेकंड वेव की तरह ही आए।
तो ऐसे में लोगों को क्या बचाव करने हैं इन चीज़ से?
ऐसे में लोगों को सिर्फ एंड सिर्फ एक ही बात ध्यान में रखनी है कि उनको मास्क पहनना है, अपने हाथों को साफ रखना है और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखनी है।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.